पचिलना दिनमा बिपक्षी गठबंदन ले संचार कर्वी हरुसंग अंतरकरिया गर्दे राष्ट्रपती रो प्रधान मंत्री को चरको आलचना गरिराय कासन। पचिलना बिपक्षी गर्धान मंत्री को चरको आलचना गर्धाय कासन। जब viene कीज़ अनियोट है ठालावाद मेरी आसक शीरा मयाना काल जूमैंट आण स्टान काम बाते हो कारःकर्तर रश्म्मागी ज़े दोलिक वहाँ Прना कि आद मेरी जह मंदय दोलिक अपाटे हूश्न और दयान में कहां कि खονतल रहल चेंग जुना का से तुनर में एंग, ज्यां म சहीं जए बहून कि तुनर भर्णक की ख杜िय कमूतों पास इएर उनलन जान did ai खक्शे धादी जए है जाून भुला क Việt उनले दजय करता अiau कि अगला खमक्षी को fonction idee नेकपा मावादी केंद्र का अद्धोक्ष पुस्पकमल तहले सर्बत्च अदालत ले परतिनी सवाप पुन रिस्थापना करे र सिर्बाहदुर देवालाई पधानमंत्री तोक्नुपर ने बतान भायको सा आफली सर्बत्च अदालत को फईसला पईले नही जानकारी पायको भाने र केपी ओली ले दुस्प्रसार गरेको भन्दै दाहले ओली नही अदालत मा शेटिंग गरना अग्रसर भायको आरोप लगाउन भायो मुद्धामा आधारित भायरा बनीको बिपक्सी गटफंदन लामो समयसमा अगी बढ़ने दाहालको दाबी सा उहाले ए मालेको बास्तवेक नेता माधब कुमार नेपाल भायको भन्दै केपी ओली खसकी नथालेको बनी बतान भायो माहिरे स्युतिँम भायको षाब थे कुमता माहिरा सक्यम्दे का मांचेमे दे भणी है आचृममा अधालwhat शेटिँम मां शबनेको थीईनral अ बदे का कर्या सुमा भायक योंदकी था स्युतिए थे घजिञा नथा जनताले आफने सेटिंग बनाऊंच बनेको थिने न बन्दे देत्ताई बहुए। आएको जानकारने देई नेपाल ले गट्फन्दन लाई धोका दियेरा पतको पसी न लागने प्रस्ट पारन भायको हो। जनता समाजबादी पाति का अध्दक्स उपेंद्र यादबले सारबुच अधालाद भायको थिये नेपाल ले गट्फन्दन लाई धोका दिये न बताए पसी देवाली परस्ट परस्ट पारोंच पर्श्ट पारने आश्वासंदीन भायको थियो। जनता समाजबादी पाथी का अद्धक्ष उपेंदर यादबले सरबुच अदालात बाता समसद प्रणर स्थापना रा नेपाली कांग्रेस का सभापती सिर बहादुर देववालाई प्रधान मंतरी बनावने स्वैट प्रमादेस जारी हुने विश्वांस प्रेक्ट गरन भ कारेक्रमा गटफंदर में रहेको और कुदल राष्ट्रे जर्मोर्चा का नेता मनुस भट्टले ओली सरकार को कमजोरी का कारण बैदेसिक हस्त से बड़ेको आरोप लगाउन भायों वहाले ओली परभिर्ती अंते का लागी केंदर देखी प्रदेस सम्मा गटफंदा लाइब बलियो बनावना साथ दिने बतान भायों कुछ सरकार प्रमोखले ने एक पसी और को समिधान बिपरित का काम गरे पसी सर्भुच अदालत ले अंकोस लगाउन परेकुछ जसले गर्दा अदालत लाई पने बिबाद मा तानने प्रियास भायों कुछ प्रदान मंत्री ले नई अदालत मा स्वेटिंग भायों कु आसन का बेक्त होनु लाई धेरैले गंभेर रुप मा लिये का सन एक रिपोर्ट इद बिला नागरिक का लागी भारुसाको केंद्र बने कुछ अदालत सरकार ले एक पसी अरको गर्दे सम्मिधान बेपरित का निर्णाय गरे पसी सर्वत्च अदालत ले उल्टेवनू परेकुछ पईलु पटक परदानमंद्री केपिस्रमा ओलिले पूस पांस गते समसत बिगाटन गरे पसी अदालत मा मुद्धा पर्यो सुनवाई जारी रहंदई नेकपा मावादी किंद्रका अद्धक्ष पूस पकमल दाहाली परदानमंद्री ले निर्बाचन आयोक तथा सर्वत्च अदालत जस्ता सम्मेधानिक निकाय संगर सांटकाट मिलाई सकेको आरोप लगाउन भायो तर उहांको आरोप समसत्पुनर स्थापना भाय संगे गलतनी साबित भायो अईली फेरी परदानमंद्री ओली ले नै अदालत मा सेटिंग हुने गरेको भन्दे आफुली गरेका निडाय उल्टे उने गरेको आरोप लगाउन भायो छा परदानमंद्री ओली ले जेट आशकते समसत्प भी गर्टन भायो तेसको बिरुद्धमा अईली पनी सुनवाई जारी छा पईलू पट गता बर्षको पूस पांस गती गरेको परतिनी सबाब भी गर्टन लाई सर्वचले बदर गई देको थियो अली पनी बदर हुने हो की भन्ने आसंका गर्दे ओली ले अदालतले सेटिंग का आधारमा अफु बिरुद्ध आदेस तिनस्वकने आरोपलगान भायको हो अधरी निष्पक्षय निरूपण भायो की अरुने हिशाबले अलाच वर्चा साल सेटिंग भन्ने साथ खुब चाल साल नचर बदर्ग कुखर अरामण सावले अगले दिने दादेमाशे यहां दारायो प्रभावावाला परदान मंद्री ले दोक्राइल लाउपशलना उठाए से दियोगाता महांको तर्कसा सम्मिदान विपरित मंत्री मंदल प्रुनरकाटन गारी को बंदे शर्बचली बीस्चेना मंत्री लाए पदमुक्त गराए दिये कोशा जस्ति करदा पनी परदान मंत्री ओली असंतुस्ट देखीनी भाय कोशा तरा विश्वास को मत न पाए पसी पनी पन न छोड़नी और लाए दोस्तिनी ओली को परविर्ती गलत भाय को केसी बतावन हुँँचा आरको शर्खार लेत शर्वार देवा लगा लगा परदान मंत्री ओली ये जस्पाको महंत पक्सलाई खुसी बनावना नागरिकता सम्मंधी अध्याद सिलवन भाय को थियो तेसलाई सर्वचली कारिन महान गरन देना ओली ये नियुक्त करन भाय का बिश्चना मंत्र लाए पनी सर्वचली अबइद भानी दियो गीटी बालुआ उत्खनन गर्णा बिक्री गर्ने सरकार को यूजनाले पनी सर्वत्चाले रोकी दियो इस सबै मुद्धामा ओलीलिये हारे पनी सर्वत्चाले उचित फैसला दियेको अधिकाम सकोटी पनी सा